हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Oppo F25 Pro phone में आप लोग back button को कैसे लगा सकते हो। अगर आपके पास एक Oppo F25 Pro phone है और इस फ़ोन में जो है आपको back button को लगाना है, अगर आपके फ़ोन में बैक करने के लिए कोई भी वर्चुअल बटन नहीं है गाइस, जैसे कि मेरे फ़ोन में देख सकते हैं बैक करने के लिए कोई बटन नहीं है, तो मुझे जो है ऐसे और गेस्चर को यूज़ करके कुछ इस तरीके से साइड में से बैक वगैरह करके मुझे बैक करना पड़ रहा है। लेकिन बहुत सारे फ़ोनों में आपने देखा होगा गाइस कि उनके फ़ोन के स्क्रीन में जो है एकदम नीचे तीन बटन होते हैं बैक करने के लिए, होम स्क्रीन में जाने के लिए और रिसेंट ऐप को देखने के लिए। तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में भी जो है back button को लगा सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। back button को लगाने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा कन्वीनियंस टूल्स का, तो इस कन्वीनियंस टूल्स पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा गाइस नेविगेशन का, तो इस नेविगेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा गाइस बटन्स का, देख सकते हैं बटन का ऑप्शन है, तो इस बटन्स पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही आपके स्क्रीन में बैक करने के लिए बटन आ जाएंगे, देख सकते हैं यहाँ पर मेरे फ़ोन में back button आ चुका है। उसके बाद यहाँ पर back button को अगर आप लोग उल्टा करना चाहते हो, राइट साइड में है तो आपको लेफ्ट साइड में लाना है, तो यहाँ पर ये आपकी चॉइस है गाइस। जो आपका back button है गाइस उसको आप लोग राइट साइड में भी रख सकते हो और लेफ्ट साइड में भी रख सकते हो। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Oppo F25 Pro phone में आप लोग back button को लगा सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।